दोस्तों, कोई आपके नंबर पे कॉल करता है तो incoming call busy बताता है, यानी कॉल आती नहीं है। ऐसी समस्या है, आपके फ़ोन पर कॉल नहीं आती है, कॉल नहीं लगती है तो कोई लगाता है, तो कैसे इस प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे, कैसे सेटिंग ठीक करेंगे, यही सारी आज की इस वीडियो में आपको जानकारी देने वाला हूँ। फिर वीडियो प्यारी लगेगी तो सपोर्ट भी ज़रूर करिएगा, वीडियो को लाइक एवं चैनल को सब्सक्राइब। तो बिना किसी देर इस वीडियो को कर लेते हैं शुरू। तो हेलो एंड वेलकम दोस्तों, आप देख रहे हैं Androidjunction यूट्यूब चैनल और मेरा नाम है रूपेश। दोस्तों आइए चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो और सीख लेते हैं ना दोस्तों फिर कैसे कैसे क्या करना है। दोस्तों यहाँ पे ये समस्या है ना कि incoming call आपका बिजी बताता है, ऐसी कुछ समस्या है, कॉल नहीं आती है, तो हंड्रेड परसेंट एक सेटिंग बताने जा रहा हूँ जिसकी मदद से आपका कार्य हो जाएगा और आपका सोल्यूशन मिल जाएगा। तो आपको अपने डायलर में जाना है और डायलर में जाने के बाद ना ऊपर के साइड यहाँ पे तीन बिंदी होगी, तो इस तीन बिंदी पे दबा दीजिएगा और यहीं पर एक ऑप्शन आएगा सेटिंग का, सेटिंग पे जाना है और सप्लीमेंट्री सर्विस के नाम से एक ऑप्शन होगा, इस पर क्लिक करना है, ठीक है। इस पर क्लिक करने के बाद थोड़ा सा वेट करेंगे और यहीं पर एक ऑप्शन आएगा, यहाँ पर देख सकते हैं जैसा कि कॉल बैरिंग का, तो कॉल बैरिंग पे क्लिक करेंगे और जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो बहुत सारा सेटिंग होगा, आउट गोइंग, इंटरनेशनल, सारा कुछ, बहुत सारी सेटिंग देखने को मिलेंगी। यहाँ पे आपको करना क्या है, जो मैं बता रहा हूँ वो करना है, ठीक है। उसके बाद आपकी कॉल वाली प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाएगी। और जैसा कि देख सकते हैं पूरा मतलब लोडिंग ले रहा है और यहीं से हम लोग का वो सेटिंग करना है जो आ, मैं आपको बता रहा हूँ। तो देखिए दोस्तों, यह जो जितनी सेटिंग है ना, यह कॉलिंग से रिलेटेड है, यह सब सेटिंग बंद होना चाहिए। यदि आपका ऑल incoming call वाला सेटिंग चालू है, इसे बंद कर दीजिएगा, ठीक है। यदि बंद चालू रहेगा तो कॉल नहीं आएगी, आप परेशान हो जाएंगे, ठीक है। मतलब इसमें से कोई आपका चालू नहीं रहना चाहिए, सब बंद रहना चाहिए, तभी आपका फ़ोन अच्छे से कार्य करेगा। यदि आप इतना कर देते हैं और कितना करके बैक आएंगे ना, तो आपकी प्रॉब्लम हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगी। और फिर भी ना सॉल्व हो तो आपको अपने mobile phone के सेटिंग में जाना है, ठीक है। देखिए मैं सेटिंग में चलना अपने mobile phone के, ऐसे भी ऐसे ही आपको भी अपने mobile phone के सेटिंग में आना है। ऊपर सर्च बार होगा, सर्च बार में लिखिएगा रीसेट सेटिंग, ठीक ना, reset S E double T I N G, ठीक है। रीसेट आल सेटिंग पे लाइएगा, यहाँ पे रीसेट आल सेटिंग आ गया। रीसेट आल सेटिंग पे दोबारा से दबाएंगे और रीसेट सेटिंग पे क्लिक करके सेटिंग को रीसेट कर देंगे। इससे होगा क्या कि आपका कुछ डेटा वगैरह नहीं उड़ेगा, बस आपके जो फ़ोन की सेटिंग है वो बदल जाएगी, यानी कॉलिंग वगैरह की जो समस्या थी वो सॉल्व हो जाएगी, ठीक है ना। बस सेटिंग बदल जाएगी, डेटा वगैरह कुछ लॉस नहीं होगा। तो बस रीसेट सेटिंग पे क्लिक करके रीसेट सेटिंग कर लेंगे तो आपका कार्य हो जाएगा, ठीक है। और यदि पहली वाली सेटिंग ही कार्य कर गई हो तो ये करने की ज़रूरत ही नहीं है, और यदि नहीं कार्य की हो तो ये वाला सेटिंग करिएगा, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा हंड्रेड परसेंट। तो मिलेंगे किसी और नई वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए दोस्तों आप लोग अपना अपना ख्याल रखिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम, जय माता दी फ्रेंड्स, बाय बाय दोस्तों।